खबर 36 कर से जहांके सूरजपूर में डबल मुर्डर के बाद बवाल देखने को मिल रहा है गुसाई भीड ने SDM को दोड़ा दिया भीड ने पुलिस कर्णियों के साथ मार पीच की है हत्या की जांच के लिए ये SDM गहते हैं हेड कॉंस्टेबल की पत्नी और बेटी की हत्या होई थी जिसके बाद लोगों का गुसा ये तस्वीर आपको लगतार दिखाते वे आरोपी ने तलवार से दोनों के हत्या की थी गुसाई भीड ने आरोपी के घर को फूंक दिया कई गाड़ियों को भी भीड पते भी नजर आएंगे उनके साथ एक पोलिस का जवान भी आपको नजर आएगा जो कि SDM के मदद करते हुए यहाँ पर नजर आ रहे तस्वीरों में लेकिन देखे किस तरीके से वहाँ पर हालात बने हुए हैं हत्या की जांच करने के लिए SDM पहुंचे थे लेकिन भीड ने उस SDM जो यहाँ पर पहुंचे थे उनको दोड़ा दिया गुसाई भीड ने आरोपी के घर को फूंक दिया तरह सल हेड कॉंस्टिबल के पत्नि और बेटी के हत्या होई थी जिसके बाद लोगों का गुसा यहाँ पर देखने को मिला आरोपी ने तलवार से दोनों की हत कर दी थे और देखें इस तरीके साब को यहाँ पर लगेगा कि बड़ी संख्या में पूरे जो लोग हैं वहाँ पर आसपास के वह इस वक्त सड़कों पर हैं और लोगों का घुसा लगतार बढ़ता जा रहा और इसी कड़ी में जब SDM उनके बीच पहुंचते हैं तो वहा पहुंचे थे लोगों से बाचीत करने के लिए लेकिन इसी दौरान SDM पर जब लोगों का घुसा फूरने लगता है तो SDM वहां से देखें किस तरीके से भागते वह आपको नजर आएंगे इन तस्वीरों में लोगों में गुसा है जिस तरीके से एक बड़ी घटना पड़ा और लोग जो है वो अपना विरोध जाहिर करते वे भीड ने SDM को दोड़ा दिया पॉलिस कर्मियों के साथ भी आपर मार पीठ हुई है इस पूरे मामले में जो अपडेट है वो है कि जांच के लिए SDM पहुंचे थे और तभी गुसाई भीड से उनका सामना हो गय आप भीड वहाँ पर उनको खदेडते हुए भी इन तस्वीरों में आपको नजर आएगी